Hello traders, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। CSB Bank पे अपना जो पहला बाइंग हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट मई, ट्वेंटी फर्स्ट मई कहाँ पे है दोस्तों? ट्वेंटी फोर्थ में, ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी सेकेंड, ये ट्वेंटी फर्स्ट में यहाँ पे हमारा बाइंग हुआ था। कहाँ हुआ था? थ्री फोर्टी फाइव से लेके फोर्टी के इन बिटवीन। स्टॉक का लो कहाँ, इसके बाद स्टॉक का लो कहाँ पे लगा? थ्री सेवनटीन हमारा हो गया बाइंग। उसके बाद मैं फोर्टीन जून, ट्वेंटी जून को भी वीडियो अपलोड किया था। फोर्टीन जून कहाँ है? फोर्टीन जून यहाँ पे है, जब स्टॉक का प्राइस थ्री फिफ्टी पे भी था। यहाँ पे इसका लो क्या लगा है दोस्तों? थ्री फोर्टी। यहाँ पे भी मैं क्या बताया कि स्टॉक में आप एंट्री ले लो थ्री फोर्टी फाइव से थ्री फोर्टी के इन बिटवीन। उसके बाद स्टॉक में ये short term professional trailing target, stock का हाई क्या लगा? फोर जीरो फाइव। स्टॉक में फोर हंड्रेड के हो गए कंप्लीट प्रॉफिट बुकिंग। यहाँ पे मैं क्या बताया, इस लेवल पे काम मत करो, नो ट्रेडिंग जोन है, स्टॉक यहाँ पे जाएगा तो गिर जाएगा, गिर गया। अब उसके बाद मैं ट्वेंटी सेकेंड जुलाई को वीडियो अपलोड किया था कि हम लोगों को अगर स्टॉक लेवल देखने को मिला इसके नीचे या इन बिटवीन प्रीवियस ब्रेकआउट पे, तो हम लोग स्टॉक में लेंगे एंट्री, और एंट्री का जो हमारा लेवल रहेगा वो सिंपल रहेगा, ये बात मैं आपको बताया था। अब पिछली बार तो प्रॉमिस किया था तो आप लोगों को फ्रेश बाइंग देना ही है। तो ये रहा आपका recent breakout, recent breakdown, final breakdown with traded value, जिसके ऊपर हम लोगों को नो ट्रेडिंग जोन लगेगा। ज़्यादा से ज़्यादा अगर स्टॉक लेवल ब्रेक करेगा तो यहाँ पे लेवल ब्रेक करेगा, वरना ये वाला, ये वाला नीचे का थ्री ट्वेंटी सेवन का लेवल ब्रेक कर रहा है तो ही मैं एवरेज देख रहा हूँ, इसके अलावा मैं एवरेज नहीं देख रहा हूँ। तो बाइंग कहाँ पे है हमारा? थ्री फिफ्टी एट से लेके हमारा बाइंग रहेगा दोस्तों थ्री फिफ्टी रुपीज़, आठ रुपये का फ्रेश बाइंग, क्योंकि स्टॉक कहीं पर भी मिल सकता है। एवरेज मेरे लिए क्वेश्चन मार्क रहेगा, ठीक है, क्योंकि जब तक थ्री ट्वेंटी सेवन का लेवल ब्रेक नहीं हुआ तो मैं एवरेज भी बता नहीं सकता। तो हम लोग टारगेट्स पे बात करेंगे। टारगेट क्या रहेगा? पहला ब्रेकडाउन थ्री सेवेंटी थ्री का है तो मैं यहाँ पे थ्री सेवेंटी देता हूँ। दूसरा ब्रेकडाउन थ्री सेवेंटी एट का है तो मैं डायरेक्ट थ्री सेवेंटी एट देता हूँ। फाइनल ब्रेकडाउन लेवल अगर ये ब्रेक करके विदाउट ट्रेलिंग लग रहा है तो ही मैं आप लोगों को फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड नहीं थ्री नाइन्टी फाइव लेंगे इस बार, क्योंकि स्टॉक तो डिप्रिसिएट नहीं हुआ है, फिर भी हम लोगों को अपने हिसाब से सेफ पे चलना पड़ेगा दोस्तों। तो यही था मेरा latest update and target CSB bank पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.